दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। Super shams फैक्ट्री लैब में खुश आमदीद। दोस्तों आज टॉपिक टॉपिक है, हम washing powder का जो ही कारोबार करें ना, लापरवाही में या कम इल्मी में या कंजूसी में जो केमिकल की कंजूसी कर रहे हैं, जो तबाही और बर्बादी अपनी आप की कर रहे हैं, वो दास्तान बता रहा हूँ। चार साल की दास्तान है, एक दिन की नहीं है, दो दिन की नहीं है, पूरे चार साल की दास्तान है। कम इल्मी में हम सीखना नहीं है, दूसरे के कॉपी करना है, तो कॉपी करना भी हमें नहीं आता। दोस्तों मैं 2018 में फैक्ट्री लगाई, ठीक है, तो गुरूर था कि जनाब बहुत बड़ा सेटअप में चला के आया हूँ। केमिकल से खेलते खेलते जनाब तीन साल लग गए। अब ये washing powder तो कुछ पे नहीं, ऐसी चपाट पड़ी कि जनाब इसको संभालते संभालते छः महीने लगे। आइए जो नया कारोबार करना चाह रहे हैं, जो मेरे इस फैक्ट्री लैब के मेंबर हैं, ठीक है ना, ये उनकी यही लैब है ना, ये मेरी लैब है, ये आपकी लैब है, ये सबकी लैब है, ये सीखने का एक बहुत बड़ा सेंटर है, ट्रेनिंग सेंटर है, मुफ्त का, कोई नहीं हम छुपाते। एक एक ट्रायल को चार चार मरतबा हर एंगल से देखते हैं कि ये भी खराबी हो सकती है, ये भी हो सकती है। सिर्फ इसलिए कि जो दोस्त देख रहे हैं, मुझे पाँच छः मिनट देख दे रहे हैं, उनका फ़ायदा हो। जो मुझे चार साल पहले 2018 में फार्मूला मिला, वो 400 फैक्ट्री जो छोटे पैमाने पे काम कर रही थी, उनको भी वही फार्मूला मिला। तो ज़ाहिर है उन बेचारों के पास इतने पैसे नहीं थे, किसी के चार लाख जनाब ख़त्म हो गए, घर बैठ गया, किसी के छः लाख जनाब डूब गए, किसी के पंद्रह लाख, किसी के चालीस लाख। मेरे जनाब के लिए तकरीबन एक करोड़ के करीब करीब केमिकल आगे पीछे मशीनरी में लग गया। हम सीख नहीं रहे, हम पहले काम आ, कारोबार सीख नहीं रहे, केमिकल बनाना सीख नहीं रहे, प्रोडक्ट बनाना सीख नहीं रहे। समंदर में जंप मारते ये पता नहीं है कि समंदर में पानी कितना गहरा है, कितना डूबने का खतरा है। नहीं नहीं नहीं, पैसे उठाया चार लाख पाँच लाख भाई और रेसिपी दे दो, रेसिपी उठाई, कहीं दो दिन के ट्रेनिंग की कारोबार शुरू किया। ये खुदकशी है, खुदकशी। आइए हमें जो रेसिपी मिली, ठीक है, 400 फैक्ट्री वालों को वो जो मिली मिली वो मैं पढ़ के सुनाता, फिर मैं बताता हूँ नुकसानात।
सोडा ऐश अड़तीस किलो, मीठा सोडा नहीं डाल रहे थे। शदीद वाइटनेस का तूफान आ रहा था। सल्फिनिक एसिड उन्नीस किलो, ईरानी तेल, तबाही गंडा हमारी मुकद्दर बन रही थी। उन्नीस किलो सौ के जी की लाट में। कास्टिक लई साढ़े चार kilo. S L S powder एक किलो पंद्रह सौ डेढ़ सौ ग्राम, एक किलो डेढ़ सौ ग्राम। शैम्पू बेस हम नहीं डाल रहे थे। सोडियम सिलिकेट चार किलो, टी एस पी बीस बीस किलो, बीस। इतना हेवी है, इतना वजनदार है, झाग को मारता है, इट्स हेवी, ये सिर्फ दाग धब्बे मिटाता है, मददगार होता है सल्फिनिक एसिड का और मीठा सोडा ऐश का। सोडा ऐश और सल्फिनिक एसिड में पानी में जिनके जो H plus O H minus वही काम करता है जो टी एस पी करता है, वो बेहतर अंदाज में दोनों मिलके करते हैं। टी एस पी में वो ताकत, वो फार्मूला में वो वो जनाब हाइड्रोजन नहीं है। बीस किलो एस टी पी पी नहीं डाल रहे। गुलाबर साल्ट पाँच किलो, कलर दाना एक किलो, साल्ट नहीं डाल रहे, परफ्यूम तकरीबन आधा किलो, नैन साहब बेस पाउडर चार किलो, एक्सालिक एसिड हम नहीं डाले जिस वजह से वाइटनेस का मसला आ रहा था। और जनाब सोडा ऐश फिर चार किलो क्यों यहाँ डाल रहा था भाई? खुश्क करने के लिए। ए अल्लाह के बंदे, खुश्क करने के लिए साहब नैन साहब बेस पाउडर है, खुश्क करने के यानी सिलिकॉन डाइऑक्साइड है। सोडा ऐश में तो कास्टिक ले सो, कास्टिक सोडा है, कार्बोनिक एसिड है, ये कैसे खुश्क करेगा? ये तो रिएक्ट करता है। रिएक्ट किसके साथ करता है? ऊपर एसिड के साथ। ये तो एसिड से के साथ रिएक्ट कराना था। ये छोटी छोटी गलतियां लाइल्मी में जो हमने तबाही की, बर्बादी की। चाय इधर लेके आ जाओ भाई, चाय की वजह से तो मैं ये भर रहा हूँ। दोस्तों चाय ने देर की थी, एक घंटा पूरा ना, दस बजे मिलनी थी, ग्यारह बजे आई है। तो मैंने कहा यार फारिग हूँ, दोस्तों को बता दूं यार आइंदा ये गलती नहीं करो, ठीक है, आइंदा ये हम गलतियां ना करें। कोशिश करता हूँ, सिखाता हूँ, सिखाता हूँ। काफ़ी दोस्त कहते हैं हमें समझ में नहीं आ रहा, उर्दू में लिख के दे दो। अब जिसको इंग्लिश नहीं आ रही, फार्मूले का एबीसी का पता नहीं, वो कूद पड़ते हैं कारोबार में। आइए जनाब, जो हमारी गोल्डन प्लांट है, हमने जनाब छः महीने मेहनत की, सोडा ऐश को पैंतालीस किलो तक लेके आ गए, मीठा सोडा पाँच किलो डाला, वाइटनेस, सॉफ्टनेस, ब्राइटनेस सारी आ गई वापस। सल्फिनिक एसिड 19 परसेंट वो डालते हैं जिसके पास ड्रायर हो, ऑटोमेटिक सिस्टम हो, जो आब हवा जो मॉइस्चर है, जो नमी है, वो उनके अंदर जा ही नहीं सके। वो ओपन प्लांट नहीं है, ये बंद है। ये ड्राई भी मशीनों से होके सिलिकॉन डाइऑक्साइड के मार्फत ड्राई करते हैं। तो 19 परसेंट, यहाँ हमने सात परसेंट, यहाँ सल्फिनिक एसिड ईरानी तेल वो भी 19 किलो, मैं इत्तेहाद की डालता हूँ सात किलो, कास्टिक ले साढ़े चार किलो। मैंने कहा यहाँ सोडा ऐश को पैंतालीस परसेंट तक पहुँचा के कास्टिक लेके अब ज़रूरत ही नहीं पड़ रही। मैं सोडियम सिलिकेट पाँच परसेंट कर दिया तो अब कास्टिक ले की मुझे ज़रूरत नहीं पड़ रही। शैम्पू एस एल एस एक परसेंट, एक पॉइंट डेढ़ सौ, एक किलो डेढ़ सौ ग्राम मैं एक किलो डाल रहा हूँ। शैम्पू बेस ये नहीं डाल रहा, मैं तीन किलो अब डाल डाल रहा हूँ, ताकि ये जो कमी मैंने सल्फिनिक एसिड वाली की है वो यहाँ कवर हो जाए। एस एल ई एस तीन किलो, सोडियम सिलिकेट में पाँच किलो डालता हूँ, ये साहब चार किलो डालते थे। टी एस पी पाँच किलो डालता हूँ, ये बीस किलो। ये एक झाग, एक वजनी और दूसरा घंटा बन रहा था ईरानी तेल से मिलके तबाह बर्बाद हो गई ये चार सौ फैक्ट्री वाले, ये चार सौ फैक्ट्री वाले। मैं टी एस पी पाँच kilo, S T P P नहीं डाल रहा, मैं तीन किलो डाल रहा हूँ। गुलाबर साल्ट ये पाँच किलो, मैं पंद्रह किलो, क्योंकि जो ये एस एल ई सी तीन किलो डाला उसको नुकसानात कवर करने के लिए गुलाबर साल्ट डाला। चाहे मैं पच्चीस परसेंट तक लेके जाऊँ ना, कोई फ़र्क दोस्तों इस मेरी रेसिपी में सफाई में फ़र्क नहीं पड़ेगा। कलर दाना एक किलो, मैं चार किलो डाल रहा हूँ। साल्ट मैं डाल रहा हूँ तीन किलो, ये बिलट के दाग धब्बे मिटाता है, मिटाता है। साल्ट डालना भी मस्ट है। परफ्यूम आधा किलो, मैं भी आधा किलो। नैन सा बेस पेंटर ये पाउडर, नैन सा बेस पाउडर ये चार किलो, बड़ी अच्छी बात है, बेहतरीन है। मगर मुझे पैसे की ज़्यादा ऊपर चले गए फॉर्मिंग में, तो यहाँ दो किलो डाल रहा हूँ। एक्सालिक एसिड ये नहीं डाल रहा, मैं डाल रहा हूँ दो किलो। बेहतरीन सॉफ्टनेस, बेहतरीन सॉफ्टनेस आप सामने। ये मीठा सोडा एक्सालिक एसिड, मीठा सोडा एक्सालिक एसिड, मीठा सोडा एक्सालिक एसिड का कमाल है।
और ये जालिम सोडा ऐश बाद में चार किलो डाल रहा है, हम नहीं डाल रहे। सोडा ऐश तो भाई रिएक्ट करता है इसके सल्फिनिक एसिड के साथ। अब तो ये क्लोजिंग हो रही है, अब तो ये सब बॉन्ड बन गए, रिएक्ट हो गया बेस और एसिड का, अपने अपने मैंने ना मालिकुल उन्होंने कंप्लीट कर दिए, हंड्रेड परसेंट आयोनाइज हो गए, जोड़े बन गए, शेल कंप्लीट हो गए। फिर इनको जगा रहे हो सोए हुए शेरों को, इलेक्ट्रॉन को। तो ये तबाही, ये बर्बादी ला इल्मी में हुई है। बराए करम ये रेसिपियाँ मजाक नहीं है, रिसर्च करो, शौक पैदा करो, दो दो किलो घर में बनाओ, दस पंद्रह किलो का मटेरियल लेके आ जाओ, घर में तैयार करो। हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट जब आपको उबूर हासिल हो जाए तब कारोबार की शुरुआत करो। Super shams को सब्सक्राइब करो, आपका चैनल है, आपका इदारा है, आपकी लैब है। क्वेश्चन पुटअप करो, फिर हम उसका जवाब देंगे, रिसर्च करेंगे। कल इंशाल्लाह हम ना बर्तन धोने का साबुन इंशाल्लाह फिर शुरू कर रहे हैं। आज छुट्टी का दिन है, चाय देर से मिली है ग्यारह बजे, तो मैंने कहा दोस्तों को एक अच्छी सी वीडियो बना के दिखाऊं ताकि हो, ताकि हो सकता है किसी का फ़ायदा हो। Super shams फैक्ट्री लैब से खुदा हाफिज़।